नमस्कार दोस्तों, welcome to Kairos UPSC right time at the right moment. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे UPSC के लिए डेली mcqs की। सबसे पहला एमसीक्यू आपके सामने है, विच सेंटेंस और सेंटेंसेस इज और आर करेक्ट रिगार्डिंग त्रिशूल एक्सरसाइज। चलिए आपको त्रिशूल एक्सरसाइज के रिगार्डिंग बातें बतानी है। पहला sentence, it is the yearly large scale Indian army exercise. दूसरा, it is organised by western air command. तीसरा, Trishul training drills are strategically positioned in the northern sector covering regions such as Ladakh, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir और पंजाब। और चौथा सेंटेंस पूछ रहा है, the exercise demands an exceptionally high level of coordination and readiness among all participating unit assets. देखिए, अगर चौथा सेंटेंस आप ध्यान से पढ़ोगे तो यह एक जनरल सा क्वेश्चन सेंटेंस है, ठीक है। अब जनरल जे जनरल से क्वेश्चन जो होते हैं यह ज़्यादातर एक्सरसाइज में सही होते हैं कि भैया हम सब लोग एक साथ मिलेंगे, कोऑर्डिनेशन करेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे और कभी अगर कोई ऐसी कंडीशन हो जाए तो हम कैसे रहेंगे, एकदम रेडी रहेंगे। तो चौथा सेंटेंस बिल्कुल सही है। अब जहाँ पे चार नहीं है वो काटो, यानी कि ए ऑप्शन कट गया। अब देखते हैं पहला, दूसरा और तीसरा। तो देखिए, पहला दूसरा आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि भैया इंडियन आर्मी एक्सरसाइज है और इसको कंडक्ट करने की बात बता रहे हैं वेस्टर्न एयर कमांड। तो दो में से एक सेंटेंस गलत होगा। अब कौन सा गलत होगा ना, यह आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे यह जो एक, अ, हमारी एक्सरसाइज है, यह एक्सरसाइज हमारे एयरफोर्स की है, ठीक है। तो पहला सेंटेंस हमारा गलत हो गया। अब पहला गलत हुआ तो यहाँ पे हमारा डी भी कट गया, हमारा बी भी कट गया, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ बचा हुआ है दूसरा, तीसरा और चौथा सेंटेंस, यानी कि जो हमारा पहला इंडियन आर्मी वाला सेंटेंस था उसको काट देने से हमें आंसर सी मिल जाता है, ठीक है। क्योंकि यह किसकी है, एयरफोर्स की है, जिसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है वेस्टर्न एयर कमांड के द्वारा, और यह स्ट्रेटेजिकली पोजीशन है हमारे नॉर्दर्न सेक्टर के एरिया में, ठीक है। तो यहाँ पे C is the right answer. देखिए बाकी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया हुआ है कि रिसेंटली इंडियन एयरफोर्स ने ईयरली लार्ज स्केल ट्रेनिंग किया हुआ है, कहाँ, किसके लिए, नॉर्दर्न और वेस्टर्न सेक्टर के लिए, ठीक है। और यह जो एक्सरसाइज है उसको कंडक्ट किया था वेस्टर्न एयर कमांड WAC ने, ठीक है। ओके, चलिए, और एक और चीज़ यहाँ पे याद रखना कि इसमें बहुत सारे हमारे हाई लेवल के वेपन्स यूज हुए हैं, जैसे कि राफेल, मिराज, सुखोई एम थर्टी।
एक और चीज़, वेस्टर्न एयर कमांड का हेडक्वार्टर याद रखिएगा, नाम है उसका सुब्रोतो पार्क, कहाँ पे आया है? दिल्ली में आया हुआ है। चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। Read the following statements are which are true regarding literacy week about the Ullas Nav Bharat साक्षरता कार्यक्रम। देखिए अभी एक लिटरेसी वीक चल रहा है और इस लिटरेसी वीक में उल्लास नाम का जो एक कार्यक्रम है जो कि है नव भारत साक्षरता कार्यक्रम, उसके रिगार्डिंग तीन सेंटेंस दिया है, आपको बताना है कौन सा वाला सही है। पहला, its components are foundational literacy and numeracy, important life skills, basic education, vocational skills and continuing education. तो भैया ये जो उल्लास है उसके पांचों पांच ये जो कंपोनेंट्स दिए हैं वो बिल्कुल सही है। दूसरा, schemes logo is Ullas, yes उसका लोगो भी क्या है, उल्लास का ही है, तो दूसरा सेंटेंस भी सही है। तीसरा, स्कीम स्लोगन इज हर घर साक्षर। देखिए ये बात गलत है क्योंकि हमारा जो लोगो है ये है जन जन साक्षर, ठीक है, क्या है, जन जन साक्षर है, तो तीसरा सेंटेंस गलत है। तो तीसरा सेंटेंस जैसे ही गलत है, बी गया, डी गया और पहला दूसरा सही है, तो ऑप्शन सी जो है यह हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए क्या हुआ है कि अभी हमारे यहाँ पे हमारे देश में फर्स्ट सितंबर से लेके एट सितंबर के बीच में क्या चल रहा है, लिटरेसी वीक चल रहा है। और इस लिटरेसी वीक में हमने एक कार्यक्रम किया हुआ है उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम। उल्लास की स्पेलिंग अगर आपको कहीं कभी भी पूछ ले तो आपको याद होना चाहिए कि भैया इसका फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए, understanding of life long learning for all in society यानी कि उल्लास, जिसका स्लोगन है जन जन साक्षर। एक और चीज़ याद रखिएगा कि इंटरनेशनल लिटरेसी डे एक ऑब्जर्व किया जाता है एट सितंबर को। ठीक है, देखिए गांधी जी हमने किया करते थे कि भैया आपको कभी भी अपनी स्टूडेंट लाइफ से बाहर नहीं निकलना है, मतलब कि आपको आजीवन जब तक आप मरते नहीं हो तब तक आपको एक स्टूडेंट की भांति ही एटीट्यूड रखना है। और स्टूडेंट का एटीट्यूड हमेशा कैसा होता है, लर्निंग का होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू पूछ रहा है, recently India introduce the world first mobile hospital under which scheme. देखिए क्या हुआ है कि इंडिया ने अभी एक दुनिया का पहला मोबाइल हॉस्पिटल यानी कि एक जगह से दूसरी जगह पे मूवेबल है उस प्रकार का मोबाइल हॉस्पिटल लॉन्च किया है। वह किसके प्रोजेक्ट के अंतर्गत किया है? प्रोजेक्ट मैत्री, प्रोजेक्ट आरोग्य, प्रोजेक्ट भीष्म और सारथी। चलिए, या फिर आपको ऐसा भी पूछ सकते हैं कि देखिए यहाँ पे जो सही आंसर है यह है हमारा ऑप्शन सी, प्रोजेक्ट भीष्म। अब आपको अगर ऐसा पूछ लिया कि भैया प्रोजेक्ट भीष्म किसके रिगार्डिंग है, साथ में ऑप्शन दिए होंगे कि भैया हेल्थ है, एजुकेशन है भैया, इंटरनेशनल रिलेशन है, या फिर भैया डिफेंस है, ठीक है। ऐसा भी क्वेश्चन UPSC पूछ सकती है। UPSC और आपकी STATEPCS के लिए प्रोजेक्ट भीष्म काफ़ी महत्वपूर्ण सेंटेंस फॉर्मेट कर सकता है, क्वेश्चन फॉर्मेट कर सकता है, ठीक है। अब देख लेते हैं कि यह क्या है और यह क्या हुआ है। तो रिसेंटली क्या हुआ है कि भारत ने दुनिया का पहला पोर्टेबल डिजास्टर हॉस्पिटल, अ, लॉन्च किया हुआ है और यह लॉन्च किया हुआ है 72 क्यूबिक्स के साथ, ठीक है। जिसमें क्या होगा, जिसमें ऑपरेशन थिएटर हो सकता है, होता है, mini ICU, ventilators, blood test equipment, x-ray machine, cooking station, food, water, shelter, power generation, ऐसे सारे के सारे जो भी आपकी बेसिक नेसेसिटी है, जो भी आपके एसेंशियल इक्विपमेंट्स है, वह सारे के सारे आपके एकदम रेडी टू लॉन्च आप क्या कर सकते हो, इस मूवेबल हॉस्पिटल को एस्टैब्लिश कर सकते हो, ठीक है। किसके अंतर्गत किया हुआ है? प्रोजेक्ट भीष्म के अंतर्गत किया हुआ है। और याद रखिएगा, भीष्म का पूरा नाम Bharat health initiative for Sahayogita and Maitri. I am फिर से, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, Bharat health initiative for Sahayogita and Maitri. चलिए चलते हैं आगे। Read the following statement about Global Fintech Festival 2023। भैया ग्लोबल फिनटेक फेस्टिवल 2023 हो रहा है, उसके रिगार्डिंग तीन सेंटेंस दिए हैं, लेकिन उस तीन में से आपको क्या बताना है, रॉन्ग वाला सेंटेंस बताना है, ठीक है। चलिए पहला, it is organise by payment council of India यानी कि पीसीआई और fintech convergence council and national payment corporation of India यानी कि एनपीसीआई। तो क्या इसको इन्होंने लॉन्च किया हुआ है? यस, बात तो बिल्कुल सही है। दूसरा, the theme for this festival is global collaboration for responsible financial ecosystem, inclusive, resilient, sustainable. देखिए UPSC में पहले एक टाइम पे बहुत सारे थीम पूछे जाते थे, लेकिन अभी क्या है, UPSC इतना आसान सवाल नहीं पूछ रही है। हालांकि ऐसा नहीं कह सकते कि UPSC आने वाले टाइम में ऐसा सवाल नहीं पूछेगी, लेकिन आपके STATEPCS की ध्यान में रखते हुए और UPSC में अगर कोई ट्रेंड बदल दिया तो ऐसे आपको थीम याद रखनी है। लेकिन ऐसे बहुत सारी थीम होती है, इसलिए आपको ऐसा सजेस्ट नहीं किया जा रहा है कि आप सारी की सारी थीम एकदम याद करके जाओ या फिर रट्टाफिकेशन करो, ठीक है। आपको क्या करना है, जब भी पढ़ोगे तो थीम को अच्छे से पढ़ लेना है। अब आप रिवीजन तो करते ही होंगे और उस रिवीजन में आपको थीम को पढ़ लेना है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आपको उसको रट्टा लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा सेंटेंस भी सही है। चलिए देखते हैं अब तीसरा, Cuba has joined as country partner for GFF 2023। भैया क्यूबा कहाँ से आ गया?
ठीक है, क्यूबा और यूएसए दोनों के बीच में दुनिया का सबसे ज़्यादा लंबा जो चलने वाला कोई शीत युद्ध होता है ना, तो ये क्यूबा में हम कह सकते हैं। आपको क्यूबा के एक प्रेसिडेंट का, एक लीडर्स का नाम पता होना चाहिए, कौन है? फिडेल कास्ट्रो। तो तीसरा सेंटेंस भैया गलत है, तीसरा गलत है, हमें पूछा है रॉन्ग, तो only C is the right answer, क्योंकि ओनली तीन नंबर का जो सेंटेंस है यही हमारा गलत है, बाकी दोनों सही है। तो भैया यह जो फेस्टिवल है, यह फेस्टिवल तीन दिन में तेरह ट्रैक्स में 800 प्लस स्पीकर के थ्रू 50 प्लस रिपोर्ट्स प्रस्तुत करेगा, जिसमें 81 एकेडमिक पेपर्स भी होंगे और 50 प्लस वर्कशॉप्स भी होंगे। यानी कि एक बहुत ही बड़ा फिनटेक फेस्टिवल होने जा रहा है। अब भैया आप बता दीजिए कि फिनटेक का मतलब क्या होता है। देखिए फिनटेक का मतलब होता है फाइनेंस वत्ता टेक्नोलॉजी, ठीक है, मतलब कि फाइनेंस में टेक्नोलॉजी का आप जैसे इस्तेमाल करोगे तो यह डोमेन हो जाएगा किसका, फिनटेक। जैसे कि उसका एक बेस्ट एग्जांपल है यूपीआई, दूसरा बेस्ट एग्जांपल है एटीएम। यह सब क्या है, यह सब है आपके फिनटेक के एग्जांपल, ठीक है। तो रिसेंटली क्या हुआ है कि रिसेंटली ग्लोबल फिनटेक फेस्टिवल में Australia, Brazil, Great Britain, Germany और इसराइल, इन लोगों ने क्या किया हुआ है, ज्वाइन किया हुआ है, ठीक है। अब मेरे ख्याल से दुनिया में ग्रेट ब्रिटेन को सिर्फ ब्रिटेन ही बोला जाए तो अच्छा है, क्योंकि ग्रेट होने वाली कोई चीज़ हमें वहाँ पे दिखती नहीं है, ठीक है। वहाँ पे इंडियन ओरिजिन का एक बंदा अभी प्राइम मिनिस्टर बन के बैठा है, और वो कौन है, बोलिए बोलिए बोलिए, ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर का नाम बताइए। चलिए, इसकी थीम क्या थी, तो कि global cooperation for responsible financial ecosystem, inclusive, resilient and sustainable. चलिए अगला, read the following statement about Japan aerospace exploration agency. देखिए इंडिया ने मून पे अपना चंद्रयान भेजा है, साथ ही साथ इंडिया ने आदित्य एल वन भी भेजा हुआ है, ठीक है। तो स्पेस इंडस्ट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, और जापान जो कि हमारा मित्र है तो उसका भी जो सेंटेंस है यह हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए दो सेंटेंस दिए हैं, आपको बताना है उनमें से करेक्ट वाला। पहला, it recently launched moon sniper mission for lunar exploration. बात तो बिल्कुल सही है, उन्होंने मून स्नाइपर मिशन को लॉन्च किया हुआ है। दूसरा, X R I S M satellite is launch with H dash I I A rocket. देखिए भैया H I I A rocket Japan में इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि हमारे यहाँ पे पी एस एल वी और क्या है, जी एस एल वी है, ठीक है। चलिए आप एक और चीज़ बताइए कि जो आदित्य एल वन है या आदित्य एल वन एंड जो हमारा चंद्रयान तीन है, यह दोनों को किन किन रॉकेट ने ऊपर भेजा हुआ है। देखिए फिलहाल हमारे क्वेश्चन में दोनों सेंटेंस सही है, दोनों सही होने के साथ ही ऑप्शन बी जो है हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए बाकी की सारी चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है और उसके रिगार्डिंग आपको वीडियो को पॉज करना है और पूरी की पूरी स्लाइड पढ़ लेना है, ठीक है। चलिए ये थे हमारे कैसे क्वेश्चन, ये थे हमारे करंट वाले क्वेश्चन। अब हम आगे बढ़ रहे हैं 2019 के हमारे पी वाई क्यूज क्वेश्चन की ओर। चलिए सबसे पहला एमसीक्यू आपके सामने है, पूछ रहा है which of the following statement is और are correct regarding the maternity benefit amendment act 2017। देखिए यह क्वेश्चन पूछा हुआ है 2019 में, और 2019 में उन्होंने पूछ लिया 2017 के एक्ट के बारे में। तो आपको पता होना चाहिए कि भैया 2024 में या 2025 में हम प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमें 2021 से प्लस वाले जो भी एम, हमारे एक्ट है, जो भी अमेंडमेंट किए हुए हैं, वो सारे इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। चलिए देखते हैं तीन सेंटेंस, और तीन सेंटेंस में से हमें बताना है करेक्ट वाले। पहला, pregnant woman are entitled for 3 month pre delivery and 3 month post delivery paid leave. भैया 6 महीने की छुट्टी आप दे तो रहे हो, 26 वीक की छुट्टी तो आप दे रहे हो, लेकिन यह ऐसा नहीं है कि पहले 3 महीने और बाद में 3 महीने, क्योंकि 9 महीने की जो प्रेगनेंसी पीरियड रहता है उसमें 8 मंथ तक तो लेडीज़ अपना काम कर सकती है ऑफिस में जाके। समझ रहे हो बात? हाँ, तो जो भी छुट्टी की रिक्वायरमेंट होती है वो बेबी के आने के बाद होती है। इसका मतलब प्रेगनेंसी के बाद वाले टाइम में आपको ज़्यादा ज़रूरत होती है, ज़्यादा रेस्ट करने की ज़रूरत होती है। तो पहला हमारा जो वुमन को एंटाइटल किया हुआ है 3 महीने पहले 3 महीने बाद में, ये सेंटेंस कैसा है? ये सेंटेंस हमारा गलत है। अब जैसे ही पहला गलत किया तो हमारा ए कटा, ए कटा के साथ साथ डी कटा, क्योंकि दोनों में क्या है, एक एक है। अब या तो हमारा आंसर 3 ओनली होगा या फिर 2 ओनली होगा। चलिए दूसरा देखते हैं, enterprises with creches must allow the mother minimum 6 creches visit daily. मतलब कि अगर किसी के, किसी के पास छोटा बच्चा है और वो JOB करने जा रहे हैं, तो JOB करने के टाइम पे जहाँ पे क्रेच नाम की सिस्टम होती है, जैसे कि हम बोलते हैं ना कि झूला में डाल दो बच्चा रोता है तो शांत हो जाएगा, तो वो झूले में एक महिला अपने काम के दौरान 6 बार विजिट करने के लिए जा सकती है, ऐसा रूल्स है। अब भैया सोचो कि किसी कंपनी किसी महिला को, किसी वुमन को, किसी मदर को अपने बच्चे को मिलने के लिए दिन में 6 बार जाने देगी तो फिर टाइम कहाँ मिलेगा, वो अपना काम कैसे करेंगे? तो इसीलिए इसको यहाँ पे जो मस्ट लिखा है ना, ये चीज़ बहुत गलत है, और गलत होने के साथ साथ हमारे सेंटेंस को भी गलत करती है, क्योंकि ये 6 नहीं है, ये कितने हैं, सिर्फ 4 बार ही अलाउ करते हैं। ठीक है, तो दूसरा गलत है तो बी कटा, ऑप्शन मिल गया, आंसर सी 3 ओनली, क्योंकि woman with 2 children get reduce entitlements. ठीक है, चलिए अगला एमसीक्यू पूछ रहा है आपको, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, तीन सेंटेंस दिए हैं और अगेन आपको बताना है करेक्ट वाला। पहला, petroleum and natural gas regulatory board PNGRB is the first is the first regulatory body setup by the government of India. कैसी बात कर रहे हो यार, आप पूछ रहे हो कि petrol and natural gas regulatory board वो हमारे देश की प्रथम रेगुलेटरी बॉडी है setup by government of India. अब ऐसा तो है नहीं, क्योंकि हमारे देश में ट्राई बन चुका था, हमारे देश में सेबी बन चुकी थी, हमारे देश में हम देखने जाए तो इरडा भी बन चुकी थी, ठीक है। और ये जो PNGRB बना, ये कब बना? ये बना 2006 में। लेकिन भैया आपको 2006 पता तो होना चाहिए, ठीक है। आपको पता है ट्राई कब बनी, सेबी कब बनी, इरडा कब बनी, सब पता है। लेकिन अगर PNGRB पता नहीं है 2006 में, तो फिर आप इस सेंटेंस को सही बना के आते, जो कि आपका क्वेश्चन गलत था। और यही UPSC पूछ रही थी कि भैया आपको पता है क्या कि पेट्रोल और नेचुरल गैस रेगुलेटरी बॉडी कब बनी थी। अब जैसे ही मुझे पता चला कि भैया 2006 में बनी थी और उसके पहले ट्राई, सेबी, इरडा ऐसी बहुत सारी रेगुलेटरी बॉडी ऑलरेडी सेटअप किया हुआ था, तो पहला वाला सेंटेंस मेरा गलत है। अब जैसे ही मैं पहला गलत कर रहा हूँ, पहले ही ए कटा, सी कटा और साथ में डी भी कटा। लो जी, आंसर आ गया बी ओनली, ठीक है। क्योंकि क्या है कि one of the task of PNGRB is to ensure competitive market for gas. Yes, ये जो PNGRB बोर्ड है हमारा, यह कॉम्पिटिटिव बना के रखता है। साथ ही साथ यह क्या करता है कि appeal against the decision of PNGRB, ये बोर्ड कोई डिसीजन देता है तो आपको अपीलेट ट्रिब्यूनल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में जाने का बात कर रहा है। तो दूसरा सेंटेंस गलत है और तीसरा सेंटेंस हमारा सही है। नहीं, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, यानी कि ऑप्शन सी जो है, सॉरी ऑप्शन बी जो है, यह हमारा सही आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, तीन सेंटेंस दिए हैं और उनमें से आपको पूछना है, बताना है करेक्ट वाले। पहला, coal sector was nationalised by the government of India under Indira Gandhi. देखिए अब UPSC कितना स्मार्ट हो गई है, आपको सीधे सीधे स्टेटिक क्वेश्चन पूछने में फैक्चुअल नहीं पूछते, लेकिन कॉन्सेप्ट में डाल के आपके साथ फैक्चुअल की प्रिपरेशन करवा रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि कौन से प्रेसिडेंट का कौन सा टाइम है, कौन सा टाइम पीरियड चल रहा है, कौन से प्राइम मिनिस्टर कौन से टाइम के बीच में उन्होंने पूरे देश को गवर्न किया हुआ है, साथ ही साथ कौन सी 5 ईयर प्लान कहाँ से कहाँ तक चल रही है। क्योंकि इनमें से कोई एक इवेंट डाल के यह पूछेंगे कि भैया बताओ यह कौन से साल में हुआ था। अब जैसे कि आपको पता है कि भैया इंदिरा गांधी के टाइम में क्या ऐसा कोल सेक्टर का नेशनलाइज हुआ था, तो आपको उसके लिए ईयर पता होना चाहिए। हालाँकि बात बिल्कुल सही है, ये हमारा सेंटेंस जो है यह बिल्कुल सही है। तो भैया ऐसे हमारा सी कटा और साथ साथ बी कटा।
अब देखते हैं एक, दो और तीन, अगर दो और तीन में से कोई एक भी सही होगा तो हमारा आंसर डी आ जाएगा, वरना आंसर ए आ जाएगा। देखते हैं दूसरा, now coal blocks are allocated on lottery basis. भैया नाउ का मतलब क्या हुआ? नाउ का मतलब हुआ 2019 की साल। अब 19 की साल में हमारे देश में लॉटरी बेसिस पे हम ऑक्शन नहीं, हम हमारे कोल ब्लॉक्स को एलोकेट नहीं कर रहे थे। हम क्या कर रहे थे? हम कर रहे थे ऑक्शंस, हराजी, बोली बोला रहे थे कि चलिए भैया दस रुपये की चीज़ है, आप में से कोई है जो ग्यारह रुपये में खरीद सकता है, बारह में खरीद सकता है, तेरह में खरीद सकता है, समझ रहे हो? क्यों हुआ था? क्योंकि आपको पता होगा एक कोलगेट का कौभांड हुआ था, ठीक है, टू जी कोलगेट, ऐसे बहुत सारे जो कौभांड हुए थे 2014 से पहले। तो उस टाइम पे लॉटरी बेसिस एक महत्वपूर्ण टूल था उन लोगों के पास कि जिसके थ्रू यह करप्शन कर सकते थे। तो यही करप्शन के दौरान हमारे देश में एक नया एक्ट आया था और उस एक्ट में क्या कर दिया कि भैया अब जो भी मिनरल्स है उसको हम लॉटरी नहीं ऑक्शंस ही करवाएँगे। तो दूसरा सेंटेंस हमारा सही है, सॉरी दूसरा सेंटेंस हमारा कैसा है, गलत है, क्योंकि लॉटरी नहीं हो रही है। दूसरा गलत हुआ तो डी गया, डी गया तो ऑप्शन ए जो है यह बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। तीसरा भी देख लेते हैं क्योंकि वो भी गलत है। क्यों? देखिए टिल रिसेंटली, टिल रिसेंटली मतलब 2019 तक India imported coal to meet the shortage of domestic supply, but now India is self sufficient in coal production. नहीं, बात गलत है। देखिए हालाँकि हम दुनिया के टॉप फाइव कंट्रीज में आते हैं जिनके पास कोल रिजर्व पड़ा हुआ है, ठीक है, लेकिन हमारे पास ना एंथ्रेसाइट कोल नहीं है जो हमारे स्टील के स्टील हमारा मैन्युफैक्चरिंग होता है उसमें इस्तेमाल करने के लिए जाना जाता है, लेकिन हमारे पास एंथ्रेसाइट कोल नहीं है। तो हमारा जो कोल है ये हमारा कोल हम किस में इस्तेमाल करते हैं? हम इस्तेमाल करते हैं पावर प्लांट में, ठीक है। और जो स्टील के लिए हमें चाहिए उसको क्या करते हैं? उसको हम करते हैं इंपोर्ट। ऑस्ट्रेलिया से हो गया, यूक्रेन से हो गया, रसिया से हो गया, ऐसे बहुत सारे कंट्री से हम क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। तो इंडिया अभी सेल्फ सफिशिएंट नहीं कहा सकते, ठीक है। तो इसीलिए दूसरा तीसरा गलत है और पहला वाला सही है। Option A is the right answer. चलिए, with reference to management of minor minerals in India consider the following statement. तीन सेंटेंस दिए हैं माइनर मिनरल्स के बारे में, आपको बताना है कौन से वाले सही है। पहला, sand is a minor mineral according to the prevailing law in the country. देखिए माइनर मिनरल और मेजर मिनरल ऐसे दो टाइप्स के मिनरल्स होते हैं। माइनर मिनरल्स जो होते हैं यह स्टेट की जिम्मेदारी होती है, जो मेजर मिनरल होते हैं यह किसकी जिम-, किनकी जिम्मेदारी होती है, यह होती है सेंट्रल गवर्नमेंट की।
ठीक है, तो पहला चीज़ बिल्कुल सही है कि सैंड जो है यह कैसा है, स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी में माइनर मिनरल्स के तौर पे आता है। चलिए पहला वाला सही है, इसका मतलब ए कटा क्योंकि उसमें एक है ही नहीं। दूसरा, state government have the power to grant mining lease of minor minerals but the power regarding the formation of rules related to the grant of minor minerals lie with the central government. अब यहाँ पे थोड़ा दिक्कत आ गई। क्यों दिक्कत आ गई? क्योंकि यह क्वेश्चन पूछा था 2019 में और अभी रिसेंटली 2021, 22 और 23 में यह चीज़ गलत साबित हो जाएगी, क्योंकि हमारे पास एक एमएमआरडी करके एक्ट पास हुआ है जिनमें आज के टाइम पे दूसरा सेंटेंस सही हो सकता है, लेकिन उस टाइम पे दूसरा सेंटेंस गलत हुआ था। ठीक है, तो दूसरा गलत हुआ तो डी कटा और बी कटा, हमें मिल गया हमारा आंसर ऑप्शन सी, क्योंकि तीसरा वाला जो है यह भी सही है कि state government have the power to frame rules to prevail illegal mining of minor minerals. ठीक है, अब यहाँ पे अगर उन लोगों ने मेजर लिख दिया होता तो ये भी गलत हो जाता। फिलहाल ऑप्शन सी जो है यह हमारा सही आंसर है। चलिए, In a given year in India, official poverty lines are higher in some states than in other because poverty rates vary from the state to state, price level vary from state to state, gross state product varies from state to state, और quality of public distribution varies from state to state. भैया हर एक स्टेट में अलग-अलग पॉवर्टी की लाइन होती है, उसके पीछे का रीज़न क्या है? तो उसके पीछे का रीज़न यह होता है कि जो चीज़ गुजरात में 12 रुपए की होती है, यही चीज़ झारखंड में, छत्तीसगढ़ में अगर 15 रुपए की हो जाएगी तो गुजरात से कंपैरिजन में हमारे झारखंड और उड़ीसा की साइड में प्राइस कैसे होंगे, ज़्यादा होंगे, और ज़्यादा प्राइस इसका मतलब वहाँ पे गरीबी की रेखा ऊपर रखनी पड़ेगी। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है यह हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए, ये थे हमारे आज के mcqs। देखिए, आपको करना है इस चैनल को सपोर्ट। अगर आपका सपोर्ट मिलता रहेगा तभी इस चैनल को हम आगे बढ़ा पाएंगे, और इसके लिए आपको करना है अपने फ्रेंड्स के थ्रू पास इस चैनल को प्रमोट। ठीक है, और आपकी कोई दूसरी रिक्वायरमेंट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.